नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UPSSSC ANM 9212 भर्ती में 8831 सिलेक्टेड बहनों की ज्वाइनिंग को लेकर के कल लखनऊ में धरना दिया गया था और लखनऊ में ना तो मुख्यमंत्री योगी जी से मुलाकात हो पाई थी और ना ही deputy CM Brajesh Pathak sir से मुलाकात हो पाई थी। इसके बाद योजना बनी हमारी आज के लिए कि आज जो है मुख्यमंत्री जी से भी मुलाकात की कोशिश होगी, साथ ही साथ ब्रजेश पाठक सर से भी मुलाकात की कोशिश होगी। मुख्यमंत्री जी प्रयागराज में आए हुए थे और सवा चार से लेकर के चार पैंतालीस तक का पूरा उनका कार्यक्रम था। वहाँ पर कौशाम्बी से भाजपा सांसद विनोद सोनकर जी के पिता की तेरहवीं कार्यक्रम में शामिल होने के लिए आए हुए थे। तो एक बहन से हमारी सुबह बात हुई थी, उन्होंने कहा था कि भैया हम कोशिश करेंगे, और भी कुछ लोगों से बात हुई थी कि ज्ञापन देने की तो पूरी कोशिश होगी, साथ ही साथ अगर मुलाकात अगर हो पाएगी दस सेकेंड पाँच सेकेंड के लिए भी अगर समय मिल पाएगा तो उनसे हम लोग ज़रूर बात करेंगे ज्वाइनिंग को लेकर के कि सर जल्द से जल्द ज्वाइनिंग के लिए आयोग को निर्देश निर्देशित करें। तो अभी हम इस समय वीडियो जब बना रहे थे उस समय लगभग वही समय चल रहा था जब मुख्यमंत्री जी प्रयागराज में हैं। तो थोड़ी देर के बाद जैसे ही उन बहन से बात होगी कि मुख्यमंत्री जी से मुलाकात हो पाई कि नहीं हो पाई, जो भी अपडेट होगी हम आपको शाम तक उसकी भी सूचना दे देंगे। इसके बाद देखिए संत कबीर नगर के बाद जो है माननीय उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक सर का बस्ती में प्रवास है और लगभग जो है पाँच बजे के आसपास बस्ती जिले में ब्रजेश पाठक सर का ग्राम चौपाल में एक अध्यक्षता करेंगे वो। माननीय उप मुख्यमंत्री जी जनपद बस्ती में सरकार द्वारा चलाई जा रही जन कल्याणकारी योजनाओं व विकास कार्यों की प्रगति का स्थलीय निरीक्षण करेंगे एवं जनपद बस्ती में आयोजित ग्राम चौपाल की अध्यक्षता करेंगे। पाँच बजे छः बजे के आसपास तक। तो हमारी एक बहन से बात हुई, उसके बाद दो तीन लोगों ने और फ़ोन किया था और हमने सबसे निवेदन किया कि आप लोग अधिक से अधिक संख्या में एकत्रित होकर के बस्ती ज़िले के जो भी बहनें हैं और जो लोग भी जा सकते हैं उनके साथ में तो जा कर के आप ब्रजेश पाठक, क्योंकि यहाँ पर मुलाकात बिल्कुल संभव हो सकती है, मुलाकात अच्छे से अब मुलाकात आपकी हो जाएगी और अच्छे से आप अपनी बात भी रख सकते हैं। ज्ञापन भी आप सभी को देना है, ज्ञापन भी हमने भेज दिया है। और इसके बाद आप देखेंगे कि बस्ती में ही उप मुख्यमंत्री जी का रात्रि प्रवास भी रहेगा और अगले दिन आप देखेंगे पुनः जो है कार्यक्रम है जिला कार्यालय भाजपा बस्ती और उसके बाद फिर सिद्धार्थनगर जिले में माननीय उप मुख्यमंत्री जी का आगमन रहेगा। तो फिलहाल में भी ये 25 तारीख कल के लिए हो गया, फिलहाल में भी आज के लिए यहाँ तक है, ठीक है। तो जो भी लोग साथ में जा सकते हैं, हमने एक नंबर भी इसके पहले वाले वीडियो में हमने नंबर भी शेयर किया था, नंबर एक बार आप फिर से देख लीजिए, seven D seven double zero seven zero five four two double five. मैं बोल रहा हूँ नंबर आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, seven double zero seven zero five four two double five, ठीक है। तो इनसे आप संपर्क करके जो भी लोग बस्ती ज़िले में अभी तुरंत बात कर लीजिए, क्योंकि समय ज़्यादा है नहीं, समय मतलब तुरंत यहाँ पर पहुँचना होगा, क्योंकि पाँच बजे के बाद फिर लगभग जो है छः सात बजे तक अधिकतम कुल मिलाकर के उनका कार्यक्रम रहेगा। उसके बाद फिर आप देखेंगे कि उनका आगमन जो है सर्किट हाउस, गेस्ट हाउस बस्ती में रात्रि प्रवास के लिए होगा। इसके बाद सिद्धार्थनगर में जो भी बहनें सिद्धार्थनगर में, अगर कल भी अगर आप ज्ञापन कार्य करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा, आप भी मुलाकात कर लीजिए सिद्धार्थनगर ज़िले में। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सवा नौ बजे से बस्ती ज़िले से प्रस्थान करेंगे और सिद्धार्थनगर ज़िले में दस बजे के आसपास मान के चलिए आप कि अगर वहाँ पे आ जाते हैं सिद्धार्थनगर ज़िले में। उसके बाद आप देखेंगे माननीय उप मुख्यमंत्री जी जनपद सिद्धार्थनगर में सरकार द्वारा चलाई जा रही जन कल्याणकारी योजनाओं व विकास कार्यों का प्रगति का स्थलीय निरीक्षण करेंगे एवं जनपद सिद्धार्थनगर में आयोजित ग्राम चौपाल की अध्यक्षता करेंगे। मतलब यहाँ पर भी ग्राम चौपाल लगा हुआ है, तो यहाँ पर भी मुलाकात हंड्रेड परसेंट अगर आप प्रयास करेंगे, अगर आप लोग जाएंगे तो हंड्रेड परसेंट मुलाकात उनसे हो जाएंगी। और बहुत अच्छे हैं मंत्री जी, मुलाकात करते भी हैं। उसके बाद आप देखेंगे कि जब भी कोई उनके पास ज्ञापन लेकर के जाता है, ज्ञापन वो देखते हैं और उस पर कार्रवाई के लिए उनसे जहाँ तक भी बन पड़ता है वो लोग वो प्रयास भी करते हैं, आगे निर्देश भी देते हैं। तो आज जो है बस्ती ज़िले की बहनें कोशिश कर रही हैं और हमने एक नंबर भी शेयर किया बस्ती ज़िले के लिए। इसी प्रकार से सिद्धार्थनगर ज़िले में जो भी बहनें माननीय उप मुख्यमंत्री जी से मिलने के लिए जा सकती हैं तो आप हमें हमारे व्हाट्सअप नंबर पे आप हमें मैसेज कर दीजिएगा और उसी हिसाब से फिर हम बाकी जो भी बहनें आपके साथ जा पाएंगी तो उन्हें वो नंबर हम शेयर कर पाएंगे। और कल सिद्धार्थनगर में भी आप लोग कार्यक्रम कर लीजिए, क्योंकि देखिए ज्वाइनिंग को लेकर के आयोग का जो रवैया है आप सभी ने देख लिया है। कल लखनऊ में डेढ़ महीने से ज़्यादा का समय ऑलरेडी ले चुके हैं और और आगे जो है फिर से समय उनके द्वारा मांगा जा रहा है। किस वजह से मांगा जा रहा है? ना तो आप प्रोविजनल की डीबी करा रहे हैं, ना तो उसमें कोई चूँकि रिजल्ट जब आप जारी कर चुके हैं तो रिजल्ट तो तैयार है, उसमें फिर कौन सा नया काम बचा है, किस वजह से आप देरी कर रहे हैं। परिवार कल्याण विभाग को आप फाइल भेज देते, कम से कम पूरी फाइल आप भेज दीजिए, प्रोविजनल भी वो लोग करा लेंगे अपना, फिर हम लोग विभाग से कोशिश करते और ज्वाइनिंग पर हम लोग कोशिश करते, फिर वहाँ से ज्वाइनिंग की प्रोसेस स्टार्ट होती। लेकिन जब तक रिजल्ट आप भेजेंगे नहीं UPSSSC आयोग से, तब से कोई भी कार्य आगे बढ़ेगा नहीं ज्वाइनिंग में। इवन प्रोविजनल का भी आप देखेंगे अभी तक कोई काम नहीं किया गया। पंद्रह अक्टूबर तक उन्होंने वहाँ पे सचिव साहब ने बोला है कि पंद्रह अक्टूबर तक जो है फाइल भेजेंगे। उसके बाद फिर प्रोविजनल में कितना समय लग जाएगा उनकी डीवी कराते कराते। अगर आयोग को करवाना होता तो दो तीन दिन में ये कार्य करवा सकते हैं, प्रोविजनल की डीबी दो तीन दिन में, जब आप पूरे अभ्यर्थियों की सत्रह हज़ार सात सौ तेरह अभ्यर्थियों की डीबी दस दिन में कंप्लीट करवा सकते हैं। तो सोलह सौ कुछ बहनें हैं, उनका डीबी जो है जो जिनका प्रोविजनल लगा हुआ है, ऐसा भी नहीं कि उनके सारे डॉक्यूमेंट्स चेक करने हैं, कुछ ही उनके जो कमियां होंगी बस केवल वही डॉक्यूमेंट्स उनके मंगवाने होंगे वेरीफाई करने के लिए। तो दो से तीन दिन का काम है अधिकतम, अगर चाहें आयोग तो। तो यहाँ पर मुख्यमंत्री जी, deputy CM Brajesh Pathak sir से हमें बहुत उम्मीद है, अगर अगर उनके द्वारा एक निर्देश भर हो जाता है तो उसके बाद आपकी जो ज्वाइनिंग की प्रोसेस है तुरंत स्टार्ट हो सकती है और आप सभी को अभी भी दीपावली के पहले पहले तक भी ज्वाइनिंग लेटर वितरित किए जा सकते हैं।
तो कल सिद्धार्थनगर जिले में जो भी बहनें मुख्य उप मुख्यमंत्री जी से मुलाकात कर सकती हैं, उनके पास मिलने के लिए जा सकते हैं। ग्राम चौपाल लगा हुआ है, आप वहाँ पर थोड़ा सा जैसे जो भी भाजपा कार्यालय हो आप थोड़ा सा पता कर लीजिएगा बिल्कुल एग्जैक्ट लोकेशन, ठीक है, उसी हिसाब से आप थोड़ी सी तैयारी कर लीजिए अपनी आज से ही। और अगर आपको ज्ञापन चाहिए तो हम आपको ज्ञापन भी आपको भेज देंगे। साथ ही साथ आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे या तो हमें आप फ़ोन कर लीजिएगा या फिर हमें हमें आप मैसेज ज़रूर कर दीजिएगा। अगर फ़ोन रिसीव ना हो पाए तो आप हमें मैसेज ज़रूर कर दीजिएगा व्हाट्सअप पर, हम उसके बाद आपको कॉल कर लेंगे। और साथ ही साथ जो लोग भी साथ में जितने भी लोग जाना चाहेंगे आप हमसे संपर्क कर लीजिएगा, हम आ, नंबर शेयर कर देंगे। बाकी फिर आप लोग आपस में कांटेक्ट करके कल सिद्धार्थनगर में आप लोग जा करके उप मुख्यमंत्री जी से मुलाकात कर लीजिएगा। बाकी आज जो है बस्ती ज़िले में कुछ बहनें जा रही हैं मुलाकात करने के लिए और मुलाकात भी हंड्रेड परसेंट होगी, मुझे पूरी उम्मीद है, और वहाँ से सकारात्मक कुछ खबर आप सभी को भी सुनने को मिल सकता है।